So hello and welcome back everyone, क्या हाल है तो सभी का एक बार फिर से स्वागत है सभी का एक और new PUBG Lite gameplay video के अंदर। अब देखो यार आज का गेम प्ले भी काफ़ी ज़्यादा इंटेंस वाला होगा क्योंकि इसमें जो फाइट होगी ना वो काफ़ी ज़्यादा ओपी लेवल की होगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना है because ये वाला गेम प्ले ना काफ़ी ज़्यादा ओपी होने वाला है। अब देखो यार इस वाले मैच में देखो मैं उतरा था अपने फैक्ट्री के अंदर। अब यहाँ पे देखो फुल स्टेप के हिसाब से तुम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं भाई यहाँ पे बहुत बंदे आए हैं। और भाई जब उतरते हैं यहाँ पे स्टॉल के मिल जाती है और एम फोर मिल जाती है ना, तो मतलब तुम मैच का लेवल तो तुम समझ ही सकते हो। फिलहाल देखो सामने भाई लिटरली एन मौके पे मेरे को शॉटगन का शॉट यहाँ पे चिपक जाता है इस वाले बंदे को, वरना भाई अभी मेरा पेटी बन जाता। अब ये दोनों ना अलग स्क्वाड के बंदे थे शायद से। और भाई जैसे दोनों को फिनिश करता देखो नीचे की साइड से भी कुछ फुटस्टेप आते, एक बंदा जस्ट ऊपर की साइड भी था। अब ऊपर वाले को देखो मैं थोड़ा बहुत यहाँ पे डैमेज देता हूँ और उसके बाद वो बंदा ना गाइस नीचे कूद जाता है, जिसका मुझे किल फीड में ऑलरेडी मैसेज आ जाता है। एंड अब यहाँ पे देखो मैं उसको मारने का पूरा ट्राई करता हूँ। देखो मतलब नॉक होने के मैं उसका पीछा करता हूँ, अरे भाई वो बंदा पता नहीं किसी और के हाथों में मर जाता है। अब इस बंदे को मतलब किल तो नहीं उठा पाया, बट मेरे को ये तो पता था भाई यहाँ पे और भी बंदे हैं। सो पहले मैं यहाँ पे पेन किलर लगाता हूँ, तभी देखो एक बंदा आता है और बस देखना तुम इस बंदे को। अब ये बंदा ना अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल करना ही भूल गया मैं भी, क्योंकि इसने गोली नहीं चलाया। एंड इस वाले बंदे को जैसे फिनिश करता उसका टीममेट आता जो कि एस ट्वेल्व के लेके। और भाई लकीली मेरे पास भी एस ट्वेल्व के ही होती है, तो भाई इजीली मैं इसको नॉक एंड फिनिश वगैरह देता हूँ। एंड इसकी क्रेट से फटाफट से फर्स्ट एड उठाता हूँ। अब जैसे यहाँ पे देखो मैं फर्स्ट एड लगा ही रहा था तभी मेरे को फिर से कुछ फुटस्टेप आते हैं और पता नहीं यार गलती से फर्स्ट एड लगाना भी मतलब छूट जाता, तो फटाफट से यहाँ पे फर्स्ट एड लगाते हैं पहले तो। अब मेरे को लगा शायद इनका आखिरी बंदा होगा, बट ये वाला तो बोट होता है। फिलहाल देखो अब आते इनके आखिरी वाले बंदे की, जो कि देखो जस्ट सामने था। मतलब तुम देख रहे हो बंदा बिल्कुल ओपन में है, उसका रीजन है भाई उसके पास है जी थ्री। अब देखो यहाँ पे मेरे पास एम फोर था, मैंने सोचा कि भाई पीक वाक ज्यादा करूंगा तो भाई पहला जाऊंगा। सो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब कवर में चाहिए था एंड कुछ अलग एंगल चाहिए था मेरे को। सो मैं इसके लिए ऊपर की साइड आ जाता हूँ। एंड यहाँ पर आने के बाद पता नहीं यार बंदा गायब हो जाता है और मतलब उसने फायर करके मेरे को बता दिया कि भाई मैं यहाँ पर हूँ और सामने मेरे को मोली भी मिल जाती है। एंड बस देखो अब यहाँ पे मैं उसके रिलोडिंग का वेट करता हूँ, जैसे उसकी रिलोडिंग आती है ना भाई इजीली इस वाले बंदे को मैं यहाँ पे फिनिश वगैरह दे देता हूँ। एंड इसको निपटाने के बाद भाई अब जाके फैक्ट्री क्लियर हो चुका था। और भाई जा ही रहा था एंड यहाँ पे ये नोक बोट मिल जाता जिसको शायद उसी जी थ्री वाले बंदे ने नोक किया था। एंड इन सबको निपटाने के बाद अब मैंने सोचा शायद नीचे की साइड भी कुछ बंदे वगैरह होंगे, बट वहाँ पे तो कोई भी नहीं होता है। सो यहाँ से मैं ये गाड़ी लेता हूँ और गाड़ी लेने के बाद अब सीधा सा मैं स्टेडियम की साइड जा ही रहा था, तभी यहाँ पे मेरे को ये वाला बंदा दिखता है। अब ये बंदा ना लिटरली अपने में ही धुन था, मतलब अपने में ही मस्त था भाई, सामने फाइट ले रहा था और इसको ये भी नहीं पता कि मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। फिलहाल इसको फिनिश किया, स्टेडियम से पड़ रही थी मेरे को। तो भाई फटाफट से मैं यहाँ पे गाड़ी लेके मैं यहाँ पे जा रहा था। एंड देखो स्विमिंग पूल की साइड से कुछ गन साउंड्स आ रहे थे। तो फटाफट से मैं यहाँ पे पहले तो अभी स्टेडियम के अंदर आ जाता हूँ। अब देखो मेरे को ये नहीं पता भाई यहाँ पर बंदे मतलब पूरा स्क्वाड भी हो सकता है। अब जैसे यहाँ पे आता हूँ ना, अब पता नहीं यार बाहर की साइड से मतलब साउंड आता, अभी भी मैं जस्ट यहाँ से आया था। और भाई इजीली नॉक करता इस वाले बंदे को, जो कि शायद से वही बंदा था, मतलब स्विमिंग पूल वाला बंदा। एंड इसको नॉक एंड फिनिश देने के बाद हाँ मेरे को लगा शायद इसी का टीममेट होगा, बट ये वाला तो एक बोट होता है। अब देखो यार इसके टीममेट भी यहाँ पे आसपास हो सकते हैं, तो मैं यहाँ पे गाड़ी लेके जाने ही वाला था। और ऐसा सीन तो मेरे साथ हर बार होता है, मतलब रेड जोन का और मेरा तो भाई छत्तीस का आंकड़ा है। चलो भाई कोई बात नहीं, अब आते यार इंटेंस वाले गेम प्ले यानी कि चिकन वाले गेम प्ले के अंदर। यहाँ पे देखो मैं उतरा था स्टेडियम के अंदर और यहाँ पर भी लिटरली काफी बंदे आते हैं। उतरते देखो मेरे को शॉटगन वगैरह मिल जाती है एंड जस्ट ऊपर फिलहाल जादूगर तो कोई मैं आते पे फिनिश वगैरह दे देता हूँ। उसके बाद देखो जस्ट अब एक और बंदे को नॉक एंड फिनिश दे देता हूँ। एंड उसके बाद मतलब मेरे को बिलीव नहीं हो रहा कि मैं शॉटगन की एक गोली से ये बंदा मर रहा था। अब इन दोनों को फिनिश करने के बाद अब पहले तो यहाँ पे हेलमेट वगैरह उठा लेता हूँ, because आजकल के मतलब जो सीन हो रहे हैं ना मेरे साथ, सो उसको लेकर भाई हेलमेट तो वैसे तो कुछ भी नहीं कर सकता, पर ठीक है थोड़ा सा यहाँ पे कॉन्फिडेंस रहेगा मेरे पास। सो, अभी भी देखो काफ़ी सारे बंदे अभी भी बचे हुए थे, क्योंकि मेरे को ऑलरेडी यहाँ पे गन साउंड्स वगैरह आ रहे थे। एंड कुछ बंदे तो भाई स्टेडियम के बाहर की साइड भी थे। अब देखो सामने भी बंदे थे और यहाँ पे मतलब स्विमिंग पूल के अंदर भी बंदे थे, मतलब दोनों साइड मेरे बंदे थे। सो यहाँ पे मैं डिसाइड करता हूँ भाई चलो पहले तो भाई बोट ही मार लेते हैं।
अब जैसे मैं इन दोनों बोट्स को यहाँ पे फिनिश वगैरह देता हूँ ना, एंड उसके जस्ट बाद अब सबसे पहले मैं ऊपर की साइड आता हूँ एंड मेरे को लगा शायद स्विमिंग पूल में बंदा होगा, बट ये बंदा ना देखो नीचे आ चुका था। अब वैसे यार यू एम पी से फाइट लेने से डर तो लग रहा था, बट ये बंदा ना जादूगर नहीं होता। इसी बीच में भाई इसको इजीली निपटा देता हूँ एंड फटाफट से हील करता हूँ, क्योंकि अभी सारे बंदे खत्म नहीं हुए, क्योंकि जस्ट बाहर की साइड से अभी भी एम फोर चला था। अब वो बंदा होता सामने टंकी के पीछे, मतलब वॉल के पीछे की साइड। अब देखो वो मेरा वेट करता मैं ओपन में जाऊंगा एंड वो बंदा मेरे को ईजिली भर देगा। सो यहाँ पे मैं बिल्कुल रोटेट मार देता था, वो बंदा भी देखो रोटेट मार रहा था। तो भाई इजीली मैं इस वाले बंदे को यहाँ पे फिनिश वगैरह दे देता हूँ एंड इसी के साथ अब जाके यहाँ पे स्टेडियम पूरा क्लियर हो जाता है। अब उसके बाद देखो काफी देर मैं यहाँ पे बंदों को ढूंढता हूँ, बंदे नहीं मिलते एंड फाइनली यहाँ पर आने पर कुछ गाड़ी वगैरह स्पॉट होती है मेरे को। अब गाड़ी की स्किन वगैरह देख के मेरे को लगा था कि शायद ये बंदे वापस आएंगे फाइट लेने के लिए, बट पता नहीं यार ये बंदे ना गाड़ी लेके यहाँ से निकल जाते हैं। सो यार करते हैं इनका पीछा। अब पीछा करते हुए सीधा मैं आता हूँ स्टेडियम के अंदर। अब मेरे को लगा शायद ये बंदे यहीं पे आए होंगे, बट ये लौंडे ना अभी भी यार अपार्टमेंट की साइड ही कुछ कंसर्ट्स वगैरह दे रहे थे एंड देखो सामने मेरे को गाड़ी भी स्पॉट होती है। अब यहाँ पे देखो थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे स्प्रे वगैरह फिर से देता हूँ ताकि वो बंदे ना मेरे ऊपर पुश करने के लिए आए एंड देखो बिल्कुल वैसा ही सीन होता है। अब गाड़ी लेके बंदे आ ही जाते हैं। अब थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे डैमेज देता हूँ, उसके बाद मेरे को ये भी पता है ये बंदे स्विमिंग पूल की साइड गए हैं। सो यहाँ पे फटाफट से मैं क्लोजिंग करता हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पे थर्ड पार्टी भी हो जाती है, मतलब अचानक से, मतलब दूसरी स्क्वाड आ चुकी थी यहाँ पे। अब देखो दो स्क्वाड के बीच में आपस में फाइट हो रही थी, तो मैं यहाँ पे समझ चुका था मेरे को यहाँ पे फोकट के किल वगैरह मिलेंगे। सो सबसे पहले ऊपर जाते हुए थर्ड पार्टी करने के लिए छत पे, और भाई जैसे यहाँ पे आता हूँ देखो उन लोगों की यहाँ पे फाइट वगैरह भी स्टार्ट हो जाती है। अब लिटरली यार जी थ्री के ज़माने में एम फोर की तो भाई कोई वैल्यू ही नहीं बची है, मतलब यार किल ही नहीं मिले भाई, इतना डैमेज दे रहा हूँ मैं।
अब सामने एक स्क्वाड तो यहाँ पे पूरी खत्म हो चुकी थी, दूसरी स्क्वाड के भी कुछ बंदे यहाँ पे मर चुके थे, मतलब अभी सिर्फ लास्ट के दो ही बंदे बचे थे सामने। और भाई उन दोनों के पास होती जी थ्री, मतलब पूरी दोनों स्क्वाड के बीच में जी थ्री थी, मतलब जी थ्री वर्सेस जी थ्री की फाइट चल रही थी लोगों की। अब थोड़ा बहुत मैं यहाँ पे एम फोर से डैमेज देता हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पे मेरा एमओ वगैरह भी खत्म हो चुका था एम फोर का, और मेरे को ये भी पता था कि बंदे पुश करने के लिए आने वाले हैं। सो सबसे पहले मैं यहाँ पे गन चेंज कर लिए जाता हूँ एंड यहाँ पे देखो मेरे को शॉटगन मिल जाती है, मतलब अब फाइट होने वाली शॉटगन वर्सेस जी थ्री की। तो अब थोड़ी देर बाद देखो इनका एक बंदा ऑलरेडी यहाँ पे पुश कर चुका था, दूसरा बंदा भी आता है यहाँ पे पुश करने के लिए। तो अब इसको तो मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे डैमेज दे देता हूँ। देखो अब बात यहाँ पर फाइट लेने की। अब ये दोनों बंदे ना सामने वाले रूम की साइड थे एंड मेरे पास लिटरली एक ग्रेनेड होता ना तो भाई ये बंदे अभी भी खत्म थे। अब देखो ग्रेनेड वगैरह तो कुछ था नहीं, तो मतलब इनको क्लोज में ही मारना पड़ेगा। सो बस देखो यार कैसे पेलते हैं इन दोनों को। पहले बंदे को मैं यहाँ पे नॉक करता हूँ एंड का दूसरा बंदा ना जस्ट नीचे की साइड से आ रहा था। भाई लिटरली यू एम पी की लास्ट एमो लगी इस वाले बंदे को, वरना अभी भी मेरा गेम यहाँ पे खत्म था। सो इन सबको निपटाने के बाद देखो कुछ ही बंदे बचे हुए थे एंड मैं यहाँ पे वेट कर रहा था लास्ट वाले बंदे का। अब वो भी एक बोट ही होता। तो गाइस होप यार वाला गेम प्ले भी तुम्हें पसंद आए, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। सो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट गेम प्ले के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।